तो फ्रेंट्स ये एशा टेलिकॉम की न्यू एडिशन है 2020 की अगर आप चाहे तो यह ले सकते हैं हाडवेन्स ओफेंट टोनों में बहुत यह अच्छा चिपलेवल ग्यान इसमें दिया गया है लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको यह देखिए फ्रेंट्स जैस यह आप पर पूरा रोधन जा चुका है लो फ्रेंट्स वेल्कम टो आर यूट्व चैनल टेक्निकल फेरोज आपका अपना चैनल दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो रेट बटन दिख रहा है उसे दबा के सब्सक पूरा एंड तक देखिए बहुत है वीडियो और हो सकता है यहां पर लोगो भी कुछ नहीं आ रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर इस सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां पर बने दिख सकते हैं अलग कर लेते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पे बजर मोट पे सट कर लिया है यहां पे आपको से रखना है कूल टेस्टिंग के लिए चलिए यहां पर सबसे पहले यहां पर यहां पर देखें यहां पर मेरी पावर यहां पर पीम 8953 इसमें लगते हैं जो कि में पावर ऐसी है और इसमें जो सेगेंडरी पावर ऐसी जिससे आप लाइट चाटनी ग्राफिक इसी बोल सकते हैं प्लिए प्यम आई एट नाइन पाई तो है मैं भी आपको बताऊंगा सब पहले यहां पर चेक कर लेते हैं पीम यहां पर लगाता हूं तो यहां पर नीचे के साइट लगाता हूं वहाँ पर थीडरीय लगाता हूं तो यहां पर नीचे के साइड लगाता हूं तो यहां पर देख सकते हैं आप यहां पर भी आप लगाता हूं तो भी बज रही है चलिए मैं मल्टिमेटर को कोशिश करता हूं यहां पर तहीं पर रख दो तो यहां पर रख देता हूं तो यहां पर देखिए और यहां पर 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 यहां पर देखिए यहां पर तो नहीं आ रही है और यहां पर ठीक है यहां पर बज़र आ रहा है और देखिए यहां पर भी यहां पर भी यहां पर देखिए यहां पर भी लाइट आ रहे है यहां पर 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 यहा सब्सक्राइब, यहां पर हो सकता है यहां पर सब्सक्राइब, निकालता हूँ, इस आईए को निकालके चेक करते हैं, चाहिता है तक हमारी शाटे इंग नहीं। हम इसको निकल देहर देखते हैं। सबस्क्राइब देखें जैसे कि मैं यहां पर इससे को निकलतब मेरे पर चाहिता-को सुजसे हम एक तो से सुझया शुजसे हम एकलोगन मुझे 6 six कि भीपल poor छो एकलोगन क्योद्ट मुझे नए लगना मेंपलं में padre बन नष्य अगर शॉर्टिंग चलनेज़ाती है तो हम यहां पे दूसरी लगाते हैं यहां फिर फिर अगर शॉटिंग वापस यहीं पर रहती है तो फिर हम उस लाइन को चेक करते हैं कहां पर शॉटिंग आ रही है तो मल्टिमिटर को बजर मोड पर रखते हैं और वही कैपसेटर चर्ट करते हैं जैसे कि मैं उपर चेक कर रहा हूं यहां पर बीप आ रही है और यहां देखिए फ्रेंस इस आईसी के नीचे साइड में मैंने चेक किया तो यहां पर reading हमारी proper आ चुकी है जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर shorting आ रही थी जैसे कि यहां पर देखा इस सवारे capacitor पर भी तो यहां पर एमारी reading normal हो चुकी है हमारी buck line तो ok है और यह तो capacitor लगें यहां पर सबस्की है यह भी हमारे पास में हमारी शोर्टिंग आ रही थी तो यहां लदा कि चेक करते हैं दिकर यहां पर कुछ शोटिंग नहीं अगर अन नहीं होता है तो आगे क्या कर सकते हैं आगे देखिए पूरा वीडियो में बने रहे हो सकता है थोड़ा सा वीडियो बढ़ाओ लेकिन आपको समझ में बहुत अच्छा आने वाला है दोस्तों यहां पर तो चलिए यहां पर मैं दूसरी आइसी लगाता हूं तो सब कर दो सकते हैं तो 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 सकते है कर दो अब दो अब दो फ्रेंट तो फ्रेंट तेले यहां पर मैं दूसरी ऐसी लगाता हूं यहां इपर तो सबसे पहले इसका नौसकर पाइंट डिख लेता हूं कहां पर है तो इसे हमें इस तरह से पलठा की लगाना है कि अजल्डी सीगारी के लगाता हूं कि अजल्डी से लुड़ के लिए गाता हूं करते। याल काकेता कर दाए करह सुन को सब्सक्राइब चलिए इसको लगा के चेक करते हैं आइसी को पीसीपी में कि मुबाइल आउन होता है कि नहीं होता है कि अब देख रहे हैं अब मैं इसमें चार्जर लगाने वाला हूं कि अब देखते हैं कि मुबाइल आउन होता है कि नहीं होता है इसमें कि जैसा कि आप देख रहे हैं यहां पर मैंने चार्जर को लगा लिया है और यहां पर दिस्प्ले भी लगा लिया है मैंने और यहां पर एक बार बैटरी लगा लेते हैं और देखते हैं कि कुछ लोगों को आ रहा है कि नहीं आ रहा है अब लगाने पर अभी तक एम आई लोगों नहीं आया है और यहां पर हम अभी बैटरी को लगाते हैं और बैटरी को लगा के चार्जर लगाते हैं बैटरी को लगा के चार्जर लगाते हैं देखते हैं कि फिर हमारा लोगो आता है कि नहीं आते हैं देखे मैंने यहां बैटरी लगा लिए है अब मैं यहां पर चार्जर लगाने वाला हूं चार्जर तो यहां पर देख सकते हैं फिरिंट सब माई का लोगो आ चुका है औ तो मैं आपको बताना चाहूंगा PMI, PMIC change करने के बाद में भी मेरा मुबाइल जो है अभी यहाँ पे यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा इसका PMI IC है जो के charging light graphic ग्राफिक चार्जिंग लाइट इसी है तो यह बहुत हीट हो रहा है तो मैं यहां पर आपको बताना चाहूँगा कि हीटिंग कहां पर हो रही है क्या है क्योंकि PM तो हमने चेंज कर लिया मुबाइल तो अन हो गया है तो दोस्तों जैसे आपने देखे हैं मैंने इसका मेन पी ही चेंज करने बाद मुबाइल तो अन हो गया लेकिन पिर भी यहां पे किस हिस्से में सीपी और इस PMI 8952 के पास बहुत ही हीटिंग हो रही है मैंने हाथ लगा कि यहां पर महसूस किया मुबाइल ओन तो हो गया मैं लोगा चार्जिंग भी आ गया अगर मैं करूं यहां प पावर चेंज करने से मुबाइल ओन तो हो गया लेकिन बाद में फिर वापस से यहां पे हीटिंग हो रही है दोस्तों यहां पर मैं आपको बदाना चाहूंगा जिसके मैं यहां पर मेरे पास रोजन है तो यहां पर मैं वाइट स्मोक जिसे कहते हैं यहां से जल्दी से कैटा केलें यहां पर लगा यहां पर घृ लगा लाएट चेक करते नो यहां पर भी उपकूर तो मैं इसका बेटरी लगाता हूँ और बैटरी लगाने के kid कर्ते ह्यां चलिए आप देख रहां वहां बता है तो यहां पर मेसी और पर बैटरी प्यमाई और CPU है अब यहां बताओं तो जैसा कि देख रहे हैं आप मैं यहां पर जैसे ही चारजर लगा दिया है अभी यहांपर यहां पर बात करूं तो यहां पर हीटिंग हो रही है और यहां यहां पर पुरा रोजन जा चुका है अगर आप चाहे तो मैं एक और बार बताना चाहूँगा आपको जल्दी से में वाइट स्मोक लगा देता हूं और वापस से चेक करते हैं कि कहां पर हीटिंग हो रही है तो यहां पर हमारी बैटरी लगी हुई है और PMI IC के पास में हिटिंग हो रही है बहुत जल्दी से तो जैसे ही चार्जर लगाते हैं हम देखते हैं तो इस तो जैसे कि आप आप देख सकते हैं यहां पर मैंने वाइट श्मोक लगा दिया है अब मैं इसमें बैटरी लगा हूंगा लोह हुआ तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर चलिए यहां पर देटरी को लगा लिया है अब यहाँ पर जैसे मैं चार्जर लगाऊंगा चलो जो ओपर गता दुखी जैसे मैं यहां पर चार्जर लगाऊंगा ता ओपर गतात ओब तो जैसा कि देख सकते हैं यहां पे पिए मारी एक नैन पाइड तू जो जो अब सबसे पहले हम यहां पर देख सकते हैं इसकी Power प्रफिक एसी जिसे पीम आई बोलते हैं से केंडरी पावर बोलते हैं इसलिए बार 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 बोल रहा हूं है एक्ट इस लिए एक और चलिए जल्दी से थोड़ा सा सीप्ली को ढाप लेते हुए और जहां ते इसे हम और के तो से अच्पास कि यहां पर सबसे पहले मैं फ्लक्स इसमें डाल देता हूं आईसी को निकालने के लिए आप देख रहे हैं यहां पर और मैंने यहां पर अलड़ी चेक किया है प्यम आई के पास कुछ शॉटिंग नहीं है लेकिन यह आईसी फिर भी शॉट हो रही है हीट हो रही है तो जल्दी से एक बार रिबॉल करके लगाते हैं अगर फिर भी सेम दिक्कत रहती है तो हम इसे रिप्लेस कर देंगे कर दो कि अब देख सकते हैं मैंने इसका प्यम आई निकाल लिया है यहां पर क्लीन की में आ रहा है कि दिखना है तो फ्रेंट जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर मैंने इसका प्यम आई निकाल लिया है तो जल्दी से इसे रिवाल करते हैं और रिवाल करके लगाते हैं देखें किस तरह से लगाना है यहां पर सबसे पहले पीसीव को क्लीन कर देता हूं जल्दी से सब्सक्राइब कर देख रहे हैं आई सी को मैं कैसे मैं पीसीव को क्लीन कर रहा हूं इस सारी चीज़ अगर आप ठीकना चाहते हैं तो हर मेना हमारा 28 तारिक से बैस लगता है तो नीचे जो डिस्प्ले पे नंबर बिलिंक हो रहा है स्क्रीन पे इसे कॉल करिए अपनी सीट अब इस सारी चीज़ प्रैक्टिकल हमारी क्लास में बताते हैं और सारा ब्लैक पेस्टेड हो वाइट पेस्टेड हो या ग्लुड्य सी हो या और प्रैक्टेस के लिए भी आपने साथ पोड़ ला सकते हैं ब्लैक पेस्टेड वाइट पेस्टेड इस सारी चीज़ें अगर सीखना चाहते हैं तो जल्दी से कॉल डाईए आपनी सीट बुक कराईए तो यहाँ पे मैं PMI 8952 जो ICS की ग्लास IC होती है उसको मैं जल्दी से रिबॉल कर देता हूँ और रिबॉल करके हम इस IC को लगाते हैं और देखते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सौल हुआ है के नहीं हुआ है सेट हमारा ओन होता है के नहीं होता है देखते हैं क्या है ना कॉम्पोनेंट जो सकता है या फिर Icbilis रहते हैं अगर चाहो तो शौट किलर या DC मशीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन ऐसे में क्या होगा तरेंट उसमें में चौट किलर को इस्ट्व इस्टेप इस्टप तरीखा उता है लेगिन हर मोबाईल में आशॉच्य और जो हमारा manually work है वो करते है ताकि हमारा CPU और MMC power damage ना हो तो यह process हम कर रहे हैं यहाँ पे तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे रिबॉल करने के लिए हमको पीपडी पेश की जरुवत पड़ती है कि इसकी और यहाँ पे हम जो हीट रखते हैं जो आप एर रखते हैं इस सारा एक टेक्निक होती है कैसे रिबॉल करते हैं ग्लास IC हो या नॉर्मल IC हो कैसे लेग वाला IC को लगाते हैं जब पिन वाली IC होती है यही चीज़ है प्रोसेस होता है step-based service का और यह सारी चीज़ आपको practically सीखनी पड़ेगी आप online यह सब नहीं सीख सकते यही चीज़ है practical करने में प्राक्टिकल आप offline course करने में यहीं आपका benefit है सब कुछ आपको practically देखने को मिलेगा करने को मिलेगा अपने master के साथ आपक आपको लगता है कि आप offline ही सीख सकते है अच्छे से तो जरूर जोइन करिए asia telecom और पूरा वीडियो एंट तक देखिए बिल्कुल skip मत करिए कि दूबन करें आप इशी को मैने रिवाल कर लिया है अब जल्दी से स्को क्लें करते हैं और क्लेंट करके इसको लगाते हैं और लगाके चेक करते हैं कि हुमारा सब्सक्राइब ये अधर में में प्रोब्लम है कि अधर में इंग प्रोब्लम हाई था इसी को चेंज करना हुगा आपको कि अधर में हीट होता है मोबाइल तौन चीज के अधर कि आप देख रहे हैं यहां पर मैं इस आइसी को लगाने वाला हूं अब हुआ इस तो चोश्त आप कवर सब्सक्राइब लक़ें पेंच आपका में अगया है कि यहां पर लगा द Sydवीयो कि अच्छा की अच्छा इस इस आइसी को लगा लेते हैं करें एक मिनटो अब कर देखा रहा हूं में लगा रहा हूं यहां पर इसकी पीएमाई 8952 जो के चार्जिंग लाइट और ग्राफिक डिए इसकी यहां पर यूज करेंगें थोड़ाचा फ्लक्स तो इस ऐसी में थोड़ाचा फ्लक्स कामें नहीं है इसके पुड़ा सा यहां पर आईसी को हम टच करते हैं ताकि हमको पता चल रहा है कि आईसी हमारी से बैठी है के लिए तो यहां पर मैंने आईसी को लगा दिया है अभी कि इसी अगे बादा पर के कामें है मुझावान वह ओ आप रहा है वह बढ़ा साथ भाप्या पर दो जढ़ा शोग दो जब जढ़ा कर दो जब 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 कि अब देख रहे हैं मैंने यहां पे इसका पीम आई इसी लगा दिया है अब चैक करते हैं कि देख सकते हैं यहां पर मैं इसी का पी फीयम का लगा दिया है अंपर लौकशं को देख सकते हैं ame juga अपर डिस्प्ले फ्लेक्स और इसका डिस्प्लें का पता लगा दिता हु − और चारिजर पता लगा देता हु पॉर्डिवक करते हैं और बेटरी लगाकर चेक करते हैं के हमारा मुबाइल आन होता है के नहीं होता है और मैंने यहाँ पर बैटरी भी लगा दी है और यहाँ पर जो हीटिंग हो रही थी अभी बिल्कुल हीटिंग नहीं हो रही है जिसा कि आप देख सकते हैं यह सेट को चार्जिंग कितनी है शो कर रहा है तो यहाँ पर जल्दी से मैं यहाँ पर देखिए पावर की को दबाता हूँ तो फ्रेंट जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं पावर की प्रेस करता हूँ जैसे मैं पावर की प्रेस करता हूँ मेरा मुबाइल अभी यहाँ पर आउन हो जाएगा आपने वीडियो देखा कैसा मैंने step by step इसको रिपेर करने की कोशिश की है आपको अच्छे से समझाने की उमीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आया होगा क्या है ना फिर्ण सिर्फ IC से ही problem नहीं आती है कभी component से भी आती है यह आपको find out करना होता है कि किस में problem आ चुकी है कैसे आपको find out करना है यह वीडियो अगर अच्छा लगा तो नीचे like जरूर कर दीजिए मेरे चैनल को subscribe करिए और नीचे तो number blink हो रहा है अपनी seat book करवा सकते हैं आप यह सब सीखना चाहते हैं तो जरूर जोइन करिए एशिया टिलिकॉम और नीचे कमेंट जरूर करिए कि आपको वीडियो कैसा लगा है तो मिलते हैं किसी next वीडियो में फ्रेंट जब तक के लिए अल्ला हाफीज थैंक्यू गरिमार्ट